नमस्कार मेरा नाम है अभिनाव तुशांशू पांडे और आज हम बात कर रहे हैं हॉस्टल वार्डन के इस सेकेंड पार्ट की मतलब 2014 में हुआ यह एक्जाम छात्रवास अधिक्छक और इसके पहले 10 प्रशनों को हम पहले देख चुके हैं इस वीडियो में हम प्रशन करमां 11 से लेके 20 तक के सारे प्रशनों को देखेंगे अच्छा मैं आप लोगों को एक बात बता दूँ कि यह एक नई सीरीज है जहां हम 2019 से लेके अभी तक की सारी की सारी पिछली 36 गड़ की सारी अलग-अलग परिक्षाओं के बारे में बात करेंगे हम यहां गणित विसए के जहें सारे पश्चनों का डिसकुशन करेंगे और इसके साथ-साथ हम यह देखेंगे कि topic wise किस किस परिच्छा के लिए कौन-कौन से विसेश हमको प्रबंध करने चाहिए या विसेश तैयारियां करनी चाहिए तो समय दर्श ना करते हुए चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि हमारे पास आगे क्या है आप लोगों को बता दूँ कि यहां पर हम previous year के exam को cover क review मतलब होता है previous year question और यही हमारे इस प्ले लिस्ट का भी नाम होगा हम व्यापरम और CGPAC के जितने भी महत्वपून exam है उन सारे exams के maths के प्रशनों के ऊपर चर्चा करेंगे तो maths की चर्चा यहां पर होगी अभी पटवारी का exam हम देख चुके हैं hostel warden में 2014 का जो exam है वो देख रहे हैं इसके बाद में जैसे जैसे प्रशन पत्र हमें मिलते जाएंगे वैसे वैसे हम आगे की परिक्षाओं के मतलब इसके बात की परिक्षाओं के बारे में भी बात करते रहेंगे इसके बाद में data nt operator riadeo यह सारे के सारे exams हैं जो बहुती जल्दी notification में आने वाले हैं और इसी लिए हम इन सारे प्रशनों की चर्चा कर रहे हैं अच्छा आप लोगों से एक और request है कि अगर आप लोगों के पास में कुछ पुराने प्रशन पत्र पड़े हो तो आप scan करके अभिनो.pushon2.2020.gmail.com यह हमारा email address है आप यहां भेज़ने ताकि हम अच्छे से जो है आप लोगों के लिए जो भी जितने भी latest exam है उनके question papers यह दो अंकों का योग 144 है और उनका लगुत्र समापवर्थ 420 है तो छोटा अंक क्या होगा अब इसके लिए जो हम एक बात कर लेते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे हमारा एक उधारन होना चाहिए और उसके बाद में एक बार concept समझ में आ जाए तो यह इस प्रश्म तव्यों कर हम दे पाएंगे अब देखिए कि मैं आपको अगर बोलू कि एक पहला हमारा जो अंक है वो 30 है और हमारा जो दूसरा अंक है मान लेते हैं कि वो है 45 है अब यहां हम बात करते हैं कि इनको हम किस तरीके से इनका LCM निकालेंगे तो देखिए अगर मैं इनको जोड़ू तो हमको क्या मिलता है 75 मिलता है और अगर मैं इनका LCM निकालों तो 90 से जो है मेरा LCM भी निकल जाता है अब यह चीज मैंने की कैसी यह प्रक्रिया हमारे लिए महत्वकून हो देखिए 30 को मैंने क्या लिखा 30 को मैं लिख सकता हूं 3 गुणा 5 गुणा 2 पांदोने 10 तिया 30 इसी प्रकार से 45 को मैं लिख सकता हूं 9 गुणा 5 अब देखिए कि हम सारी संख्याएं जो जैसे दो की घात वाले सारी संख्याएं अलग रखेंगे पांच की घात वाली अलग रखेंगे इस प्रकार हम सभी अभाज्य संख्याओं का एक यूग मों बनाते हैं और उसमें उस अधर आती है सारे के सारे दीवए अंकों में उसी को लेकर हम अपना LCM या SCF निकालते हैं महत्तम समापड तो यहां क्या देख रहे हैं हम कि दो की घात यहां नहीं है मतलब कि हम दो को नहीं ले सकते तो दो तो हमारा कट हो गया अब देखेे पांच की घात यहां पर भी एक है यहां पर हम लोगों ने क्या लिया है मतलब 15 और 15 से अगर हम भाग लेंगे तो 33 भी कटता है और पहटालेश भी कटता है यह हमारा SCF हो गया, इसको निकालने का तरीका क्या हो गया, जो मैंने भी आपरों से डिसकस किया, लेकिन जब हम बात क्या करेंगे, जब हम बात करेंगे LCM की, तब हमको बड़ी से बड़ी वो संख्या चाहिए, जो इन दोनों से पूरी-पूरी तरीके से भी बाजित हो जाए, तो चले लेंगे और इसके साथ साथ अब हम जो है यह देखेंगे कि दो जो है यहां पर है यहां नहीं है लेकिन फिर भी हम दो को लेंगे तो अब वह छोटी से छोटी संख्या जो 30 और 45 से भी भाग चली जाए वह क्या होगा अब आप लोगों को LCM निकालने का भी यह प्रोसेस समझ में आ गया अब अगर हम से यह पुरशन पूशता है कि इन दोनों संख्याओं का योग 75 है और इन दोनों संख्याओं का जो LCM है वो 90 है तो किवल यह दो संख्याओं देखे हम पो अगर पिछली संख्या के बारे में म सेंगा पंद्रा मिलता है अब हम क्या दिखेंगे कि दोनों संख्याओं का योग कितना है पंद्रा गुना पांच और दोनों संख्याओं का LCM कितना है 15 गुणा 6 अब इससे जो है जब हम दोनों संख्याओं के बारे में देखना चाहेंगे तो हमको यहां मिलेगा कि हम पांच को किस तरीके से तोड़ सकते हैं पांच को हम तोड़ सकते हैं 2 धन 3 के दो धन 3 करने से हमको 5 मिला और यहां 2 गुणा 3 करने से 5 मिला तो इस प्रकार से हमको दोनों संख्याओं के बारे में कैसे पता चलेगा पहली संख्या होगी 15 दोने 30 और दूसरी संख्या होगी 15 तिया 45 हम इसी मेथड को यूज करेंगे और अपने इस प्रश्णता उत्तर देंगे अब यहां देखिए हमारे इस प्रश्ण में दोनों संख्याओं का योग कितना है 144 है और दोनों संख्याओं का LCM कितना है 420 है हम क्या करेंगे कि क्या ऐसी कोई common संख्या है जिससे इन दोनों को भाग दिया जा सकता है और वो उत्तर हो जाएगा 12 से अगर मैं 144 को भाग दू तो 12 12 में 144 होता है और इसी तरीके से 12 से अगर मैं 35 का गुना कर दू तो मुझे 420 मिल पाए अब सूचिए कि ऐसी दो संख्याओं जिसको जोरने पर 12 और गुना करने पर 35 आता हो 5 और 7 5 धन 7 बराबर 12 होता है और 5 गुना 7 मतलब 5 सकते 35 होता है ये चीज़ आप लोगों ने समझी अब हमको छोटी संख्या भी मिल गई छोटी संख्या क्या होगी 12 संख्य साथ बड़ी संख्या क्या होगी 12 सक्ते 84 आप देख लिजे इनका LCM जो है 420 और योग कितना आएगा एक से चवाली तो हमसे क्या पूछा है हमसे छोटी से छोटी संख्या पूछा है अगर आप यहां देख पाए तो हम लोगों ने ठीक है तो छोटी से छोटी छोटा अंक साथ जोटी पूछा है तो वह हमारा उत्तर हो जाएगा साथ और यहीं हमारा सही उत्तर आगे बढ़ेंगे हम और देखेंगे हमारा अगला प्रश्म अब देखे समांतर चपतुर्भुज कैसा दिखता है जहां ऐसा चतुर्भुज जिसकी दोनो भुजाएं एक दूसरे के समांतर हो लेकिन उनके किसी भी कौन का मान नब्बे अंस नहों इसको हम समांतर चतुर्भुज बोलते हैं या इंगलिस में हम इसी को लिलियोग्राम दूसरा चतुर्भुज चतुर्भुज में सिर्फ चार भुजाएं होना जरूरी है इसमें जो है किसी निश्चित आकरती की आवशक्ता नहीं है तो मैं एक चतुर्भुज की कल्पना इस प्रकार से भी कर सकता हूं जहां पहली दूसरी तीसरी और चौती फजा है इसलिए चतुर्भुज है लेकिन इसकी आकरती की कोई आवशक्ता नहीं हो आयत किसे कहते हैं जहां विपरित भुजा एक दूसरे के बराबर हो और प्रक्टे कों नव्दने अंसका ह interesting यह हमारा आयत हो गया और अब वस्ता समलम् कि दो भुजाएं एक दूसरे के समानतर होती हैं, दो भुजाएं एक दूसरे के समानतर होती हैं, और दो भुजाएं, बची हुई दो भुजाएं, एक दूसरे के समानतर नहीं हो सकती हैं, मतलब अगर नाव जैसा या बोट जैसा बोट जैसा बोट जैसा कोई शेप नजर आ सब्सक्राइब नाम होता है समलम बचतर बोज और यहीं हमारा सही उपतर है अगर आपको यह चीजें जिस डीटेल से मैं पढ़ा रहा हूं या जिस तरीके से मैं चीजों को आसान करके बता रहा हूं अगर यह चीजें आपको पसंद आती है तो आप लाइक करें ताकि मेरा मन इलोग्राम मैंने अभी बताया चारों शेट के बारे में मैं आपको बता दिया है चलिए आगे बढ़ते हैं और यहां देखे प्रश्न अच्छा प्रश्न है और यह इस प्रश्न पत्र में अनुपात का शायद दूसरा प्रश्न है आप ध्यान रखेगा इससे पहले वाला सवाल जो हमारा था वो क्या था? यह था LCM-SCF से जूड़ा हुआ, LCM-HCF से जूड़ा हुआ प्रश्न था तो अब जो हे हम तीसरा वाले जो कैटेगरी बात कर रहे हैं यह क्या है? अनुपात अब यहां पर क्या बोल रहे है देखिए? यहां पर бол रहे है कि हमारे पास में दो संख्याएं है दो व्यक्तियों की उम्र है और वो अभी किर्फिल हल कितनी है 5 उन्पाथ 7 लिख लेते हैं 5 उन्पाथ 7 इनकी वर्तमान आयू है और 18 साल पहले उम्र का उनुपाथ कितना था आठ अनुपार 13 था अब यहां क्या देखने वाले चीज़ है आप देखिए कि क्या इनके बीच का अंतर कितना है तो 8 और 5 तेरा होता है मतलब इनके बीच का अंतर है 5 यहां अंतर कितना है इनके बीच का अंतर है 2 तो अब क्या होता है कि अगर ऐसे अंतर आपस में जो संख्याओं के बीच का अंतर अगर अलग अलग हो तो प्रश्णों को हल करना मुश्किल हो जाता है इसलिए हम क्या करेंगे यहां कर देंगे दो का गुना और यहां कर देंगे पांच का गुना हमको नई संख्याय क्या मिलेंगी बताईए नई संख्याय मिलेंगी आठ और दोने 16, 13 दोने 26 यन पात हो गया यहां और यहां देखे पांच पंचे 25 और 75 अब बताईए कि 16 में मैं ऐसा कौन सी संख्या जोर दूँ कि मुझे उत्तर में 25 मिले तो 16 में हम जोड सकते हैं 9 तो हो जाएगा 25 इसी तरीके से 26 में 9 जोडने पर हमको कितना मिलता है 35 लेकिन यहां प्रश्ण क्या बुलता है कि यह जो समय का अंतराल है वो 9 नहीं 18 साल है मतलब इसका कितना गुना जादा दो गुना जादा तो हमारी जो संख्या है 25 यह भी दो गुना जादा होके कितनी बन जाएगी 50 और यहां पर भी 35 नहोकर दो गुना जादा कितनी बन जाएगी 70 तो हमारा उत्तर आएगा इनकी वर्तमान आयू है 50 वर्स और 70 वर्स हमारा option D सहीं है इसी तरीके से अब आप अगर प्रश्ण यही प्रश्ण English में देखना चाहें तो यहां देखिए और फिर हम बढ़ेंगे हमारे अगले प्रश्ण की तरफ अगला प्रश्ण क्या है चलो देखते हैं तो यह रहा हमारा अगला प्रश्ण अब देखें यहां पर संभावनाओं के बारे में पहले बात करेंगे और उसके ब यह देखा नहीं है तो वक्ष रहोगी इसलिए मैं वृक्य को वक्रू की सिुनाएं में रख सकता हूं ठीक है अब देखे कि क्या एक सीथी रेखा किसी वक्र को एक भी बिन्दू पर ना काटे। संभाव है देखिए यहां पर वृत के दूर से निकल जा रही है किसी भी बिंदू पर नहीं काट रही है तो यह उत्तर सही है फिर देखिए कि क्या एक रेखा किसी वक्र को एक ही बिंदू पर काटे अब एक ही बिंदू पर काटना है आप इस पर शरिखा के बारे में अगर जानते होंगे, तो आप जानेंगे, कि किसी गृत्ट की परदी में, सिर्फ एक ही बिंदू से घुजरने वाली इसी रेखा को क्या कहते हैं इस पर्श रिखा कहते हैं मतलब इस वक्र को ये एक सरल रिखा जो है कि इस एक ही बिंदू पर काट रहे हैं तो ये उत्तर भी सही है अब क्या बोल रहा है कि एक से अधिक बिंदू पर तो भाईया यहां पर जो है हमारे पास में एक बहुत सिंपल सा जो है solution हो गया option हो गया यहां देखिए यह एक गृत्त है और एक रिखा इसको एक से अधिक बिंदू पर बिंदू A पर और बिंदू B पर भी काट कर जा रही है इसका मतलब यह है कि एक से अधिक बिंदू पर भी हमारा option सही है लेकिन बताइए क्या यह तीनों घटना एक साथ हो सकती है नहीं हो स उपरोप्तों में से सभी लेकिन उपरोप्तों में से कोई भी का क्विसेस अर्थ है तो यह option हमारा सबसे सही option है कि इन तीनों में से कोई भी एक स्थिती हम देख सकते हैं इसलिए option B is correct आपको यह समझ में आया होगा तो दोस्तों को भी share कर दो भाई ताकि उनको भी समझ मे तो चलिए आगे बात करते हैं यही प्रश्न एंग्लाष में कर की बातीया है जिसे हम इन्ने में क्या वुलते हैं वक्र और स्ट्रेट लैन्कों बूलते हैं सरल रेखाँ चलिए आगे बढ़ते हैं अब देंखो समांतर चतुर्वुई और यहां पर चैट्र फल प्रश्न की बात है फिर से चेत्रमिती आ गया अब आपको समझें कि चेत्रमिती के कितने सवाल पूछ चुका है उताई वाला प्रश्न वो भी चेत्रमिती था ये वाला प्रश्न भी चेत्रमिती है सायद आगे भी देखने की ने मिले तो यहां समझने वाली बात क्या है हैं तो कुछ-कुछ प्रश्णों के उत्तर आपको वहीं मिल जाते हैं उन्में से एक यह है ठीक है तो यहां क्या देख रहे हैं हम लोग हम लोग यहां देख रहे हैं कि समांतर चतुर्भूज का छेत्र फल कितना होता है यह होता है आधार गुणा उचाई मतलब यहां पर यह एबी जो है हमारा आधार है और यहां से अगर हम एक सीधी रेखा खीचे जो यहां नीचे आधार को 90 पर काट्टी है तो यह इसकी उचाई हो जाएगी है अब हम बात करेंगे कि किसी त्रिभूज का छेत्र फल क्या होगा तो त्रिभूज का छेत्र फल होता है यह कितना होता है एक बटा दो आधार गुणा उचाई है हम यहाँ पर भी वही बात करेंगे यहाँ से 90 अंस को काटने वाले 90 अंस बनाने वाले एक सीधी रेखा की चाहिए यह हमारी उचाई है यहाँ पर दोनों की उचाईयां बराबर हैं क्योंकि यह रेखाएं एक दूसरे के समानतर हैं ठीक है तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि X क्या है त्रभुच का छेत्रफल है और Y क्या है समानतर चतुर्भुच का छेत्रफल है तो हम यहाँ पर आराम से देख सकते हैं कि Y जो है वो X का दो गुना है अब इसलिए X बटा Y मतलब भाई X क्या है त्रभुच का छेत्रफल है तो X जो है चतुर्भुच का छेत्रफल है और Y जो है चतुर्भुच का छेत्रफल है तो इनके बीच का अनुपाद तो एक अनुपाद दो होगा और इसलिए हमारा ये उत्तर सहीं है ठीक है त्रभुच का छेत्रफल समानतर चतुर्भु चोड़ो लेकिन चलो यहां प्रश्ण तो देख लो ठीक है तो चलिए इसके बाद में हम देखेंगे अगला प्रश्ण और यह तो सिद्धा अंगलेस में आगे अच्छा चलो अब क्या है यहां कहानी देखो कि एक रप्ति को कुल 9000 रुपए की उधारी लेना था मोबाइल लिए उसके पास दो दोस्त थे अरे दो बैंक हैं तो बैंक से अलग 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 अमाउंट जहार लेता है एक को 5% की ब्यास देना है और दूसरे को 7% की ब्यास देना है जिसको चुकाने में उसको कितना समय लग गया दो साल लग गये देखिए यहां पर दो वर्श्ण की बात कर रहे हैं ठीक है और अगर पूकुल मिला के वो ब्याज कितना दिया 954 तो फिर जो है वो कहां से कितना पैसा लिया था अब देखिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेंगे साधारन ब्याज थी तो साधारन 5,57 और 954 तो यहां हम ले लेते हैं स्क्रीन ताकि जगा मिल जाए तो 5,57 प्रतिसर नो सो चववन और पूल मिला के राशिती 9,000 रुपए यह डेटा हम लोगों ने रख लिया अब देखिए अगर मैं मानू कि यह जो 7 प्रतिसर की दर से साधारन ब्याज का पहले फॉर्मूला बता दो भाईया तो साधारन ब्याज क्या होता है साधारन यहां में यहां लिखते हैं साधारन ब्याज बराबर मूलधन गुणा दर गुणा समय बटा सौ यह अब मूलधन क्या है यहां पर एक्स है दर कितनी है साथ प्रतिसर और सम साथ बचे हुई रासी कितनी होगी अब भई मैं 9000 में से मान ली जाए 2000 मैं यहां लेता हूँ तो बचा कितना 7000 तो उसी प्रकार यहां बचे हुई रासी हो जाएगी 9000 और दर कितनी है 530 और समय कितना लगा 2 वर्ष बटा 100 और यह दोनों ब्याज को मिला देने से हमको कुल क इतना पैसा देना था 944 रुपा यहां तक की बात आपको समझ में आई तो यहां हमारे पास हो जाएगा 14X धन 9000 तो यहीं था और 5 दुने 10 का गुना करेंगे तो एक और 0 बढ़ा देंगे रिन 10X और यह जो दोनों जगात हर में या डिनॉमिनेटर में 100 है उसको मैंने यहा अलाके गुना कर दिया तो यहां हो जाएगा 9500 नई दो सुने बढ़ाना है 95400 अब देखिए अब मैं क्या करूंगा कि मैं जो जो चीज़ें ट्रांसफर करनी हैं वो पहले ट्रांसफर करूंगा मतलब यह 9000 यहां जाके घड़ जाएगा और यहां बचाएगा 14 में से 10 गया 4X और 4X कितने के बराबर है 5400 रुपए के बराबर है अब मैं अगर भाग दू तो यह हो जाएगा X बराबर 5400 रुपए बटा 4 4 एकम 4 4 तिया 12 अभी भी कितना बज़ गया 245 बीस 1350 रुपए जो हमारी राशी आई वो किस के कहां से आई 7 प्रतिसरत वाले बैंक से मतलब और बची हुई रासी 9000 रुपए में से अगर मैं 1350 यहां खर्च कर दूँ तो यहां बचेगा 05 और यहां जो है 10 में से 4 गया बचा 6 और 9 में से 2 गया तो 7650 तो हमारे पास में राशिया आई यह 7650 पहले बैंक से 5 परतिसद वाले बैंक से 7650 और साथ परतिसद वाले बैंक से 5 यह तो चलिए हम अपने ऑप्शन देखते हैं देखिए 5 परतिसद वाला बैंक कुम सा है हमारा बैंक ए है और साथ परतिसद वाला बैंक जो है हमारा बैंक भी है ठीक है तो पांच अब पांच है वाले से 7650 और साथ परतिसद वाले से 1350 मतलब हमारा बी ऑप्शन सहीं हुआ यह हमारा उत्तर है मुझे उमीद है कि आप लोगों को यह प्रशन भी समझ में आया ही होगा तो अब बढ़ेंगे हम अगले प्रशन की ओर और यहां पर देखे यहां पर भी बहुत इंट्रेस्टिंग चीज़ है और यहां फिर से हम छेत्रमिती और रेखा गणे यहां पर जाता है कि सिंपल इंट्रेस्ट और कंपाउंड इंट्रेस्ट जरूर पढ़ें उसी प्रकार अगर आप होस्टल वार्डन का एक्जाम दे रहे हैं तो देखा गणित छेत्रमिती और अनुपात यह कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जिनके बारे में आपको हमेशा बहुत ही इमा हम बहुत जल्दी यहां पर अप्लोड करना चालू कर देंगे ताकि आप फोटाउन पदिवार के साथ जोड़कर हमारा हिस्सा बनकर हमारे साथ तयारी गए तो देखते हैं इस प्रश्ण में क्या पूछ रहा है एक घहना कार बरतन है घहना धन कैसा दिखता है भया कौन त चित चोर तेरा राधिके तो धन जहां चोरी करो सकते हैं नुद्री कर बदेगे और इसके यह कविता और इसकी बाकी कि पंकियां अगर बता सकते है तो नीचे कमेंट सेक्षन में जरूर दखेए गं क्या है गं का जो है बहुंसार आर्थ होता है भी या हिंदी में बड़ा वाला हत्वरा जिसे हम लोग जो है च्छत तोड़ सकते हैं उसको भी घं बोलते हैं और एक घं ये भी है तो देखे ये वाले घं को और समझने की कोशिस कीजिए कि मैं अभी आपको क्या बता रहा हूँ तो ये हमारा घं हो गया और इनकी कॉर्णर का नाम लिख देते हैं यहाँ पर A, B, C, D इसी तरीके से पीछे जाएंगे E, F और G, H यहाँ पर जो सबसे दूर में एक दूसरे से सबसे ज़्यादा दूरी मेंटेन करने वाले का नाम है E और B, इन दोनों के बीच में अगर आप ऐसे राट को फसा के रखेंगे तो वो सबसे लंबी राट जो इसके अंदर घुश सकती है वो हो लो, अब देखिए हमको E भी निकालना है और इसके लिए हमको सबसे पहले निकालना पड़ेगा यह, क्या, हमको सबसे पह भी निकालना पड़ेगा और भी निकालने के बाद में हम, तो देखिए, अब यहाँ पर नब्वे अंस का कोण है, यह घन है, सारी भूजा है एक दूसरे से, कितना कोट बनाती है नब्वे अंस का, तो यहाँ हमको एक समकोन तरिभूज मिलता है B, C, H, तो समकोन तरिभू समकोन तरिभूज है, यह और यहाँ पर है B, यहाँ है H, और यहाँ है C, तो B, H का वर्ग बराबर, H, C का वर्ग धन, B, C का वर्ग, यह समझ में आया, अब देखिए, कि यहाँ पर हमको दूसरा जो है, एक समकोन तरिभूज दिखाई दे रहा है, और वो दूसरा समकोन त अब इसमें क्या लिखेंगे तो हम यहां लिखेंगे बिए का वर्ग बराबर एच का वर्ग धान भी एच का वर्ग ठीक है यह चीज आपको समझाने के लिए देरी लग रही है अगर आप पहले से जानते हैं तो बड़ी आसानी से बनता है अब देखिए बी एच का वर्ग हम लोगों ने पहले ही यहां पर जो है इसका मान निकाल चुके हैं तो बी एच का वर्ग क्या होगा तो फिर देखिए बी ए का वर्ग बराबर एच का वर्ग धन सी एच का वर्ग धन बी सी का वर्ग हम लोगों ने क्या किया हम लोगों ने ज क्योंकि देखिए ये वाला जो BH की value है वही BH की value यहाँ पर आने चाहिए थी ठीक है अब आपको समझ में आया आगे की बात करते हैं तो यहाँ पर जो है EH क्या है ये EH कहां दिखाई दे रहा है आपको EH का मान A है CH का मान क्या है ये भी A है और BC का मान क्या है ये भी A है क्योंकि किसी घं में सारी की सारी भुजाएं कैसी होती है बरावर होती है मतलब हम लिख सकते हैं BE का वर्ग बरावर 3A का वर्ग या फिर A का मान यहाँ पर कितना है देखिए 4 मीटर की भुजा है तो B E का वर्ग हम लिख सकते हैं B E का वर्ग बराबर तीन गुना चार का वर्ग अब अगर मैं वर्ग मूल निकालो तो B E का मान हो जाएगा B E का मान हो जाएगा वर्ग मूल तीन गुना चार का वर्ग इसमें से जो है वर्ग मूल से चार का वर्ग बाहर निकल जाएगा और चार वर्ग मूल तीन ये हमारा मान निकल जाएगा किसका वी ई का और यही वो सबसे लंबी दूरी है जो हम इस घन के अंदर डाल सकते हैं इसलिए हमारा option सीख सही है बात थोड़ी लंबी इसलिए है क्योंकि सब चीजें समझानी पड़ी अगर आपको पहले से आता है तो चुठकियों की बात थी ठीक है तो यही प्रश्ण एक बाद अंगलिस में देख लो फिर बढ़ेंगे आगे अगली बात क्या है देखो यह यह तो को बच्चों का खेल लेकिन फिर भी अगर आपको नहीं आता तो परशान हो जाओगे देखिए सुन्य दसम्लोव सुन्य तीन अब यह का का मतलब क्या होता है गुना कर दो गुना पांच प्रतिसद यह बराबर है हम एक्वेशन यूज़ कर रहे हैं किसके सुन्य दसम्लोव सुन्य पांच गुना एक्स प्रतिसद ठीक है अब यहाँ पर हम जो है सुन्य दसम्लोव सुन्य तीन को लिख सकते हैं तीन बटा सौ इसी तक रिए सुन्य दसम्लोव सुन्य पांच को लिख सकते हैं पांच बटा सौ और ये वाले 100 से वो वाला 100 कट जाएगा ये 100 और ये 100 कट गया मतलब आप हम हमारे पाद बचा 3 गुणा 5 प्रतिसर और यहां बचा 5 गुणा X प्रतिसर अब 5 में मैं क्या गुणा करूँ कि यहां पर 15 आ जाए तो भाईया 3 का ही तो गुणा करना है इसलिए X का मान हो गया 3 और उत्तर हो जाएगा 3 प्रतिसर बहुत आसान था आप समझ के देखिए कि कितनी अच्छी बात थी फिर हम आगे और बात करेंगे अगले प्रश्न के बारे में और अगला प्रश्न क्या है ये देखिए अगला प्रश्न कहता है कि एक व्रित्त की त्रिज्य आर है आर का मान कितना हो गया जितना भी रहा होगा अब अगर व्रित्त की त्रिज्य को एक सेंटिमीटर बढ़ा देंगे तो आर वन का मान कितना हो गया आर वन का मान हो गया पिछला आर प्लस एक अब वित्ती की परिधित तथा नय व्यास का अनुपाद क्या होता है व्यास डी डायामीटर बराबर होता है टू आर अब हमको डी वन निकालना है तो तू आर वन निकालना पड़ेगा और यह हो जाएगा आर धन नई यह हो जाएगा D धन 2 दो गुणा है न भाई तो अब यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि जो नई वृत्ति की परिधी क्या होती है अब परिधी मतलब circumference और C का मान होता है या हम इसी को क्या लिख सकते हैं पाई गुणा डी लेकिन नए वृत्ति की परिधे निकालना है मतलब C1 तो यहाँ पर D1 हो जाएगा बटा D1 करो तो यहाँ पर भी बटा D1 तो D1 से D1 कर जाएगा और हमारे पास बचा क्या पाई बटा एक यही अनुपात होगा पहला उत्त इसमें देख लो फिर अगला प्रशन देखेंगे अगला प्रशन है और भी आसान चलो इसको दो अलग अलग तरीकों से हल करने की कोशिच करेंगे सबसे पहले देखिए ठब्रशन बटा एक दूसरे के बराबर है यह वाला कोंड और यह वाला कोंड दोनों बराबर होगा और ABC इससका मतलब क्या होता है जो बीच वाला है उसकी बात कर रहे हैं ए से चालू करेंगे मतलब इसी वाले कौन की बात हो लिए और कितना है 50 है तो क्योंकि ये 50 है इसमें ये भी 50 है और क्रिभुच की सारी अंतर भुजाओं का योग कितना होटा है 180 तो 180 बराबर 50 धन 50 डिगरी और धन कौन एक ही बात कर लेंगे तो A का मान कितना निकल गया A का मान निकल गया 80 और अब बताईए यहाँ पर 90 अंस का कोण बना रहा है यह दोनों मतलब यह रिखा जो है कोण A को दो बराबर हिस्सों में बाट देगी मतलब यह हो जाएगा हमसे पूछा क्या है M A B M से चालू करेंगे देखो M से चालू करेंगे M से चालू करेंगे A तक जाएगे और फिर B मतलब इसी कोण की बात हो रही है तो कोण M A B बराबर कोण V A C बटा दो और कोण V A C मतलब कोण A का मान कितना है यहाँ 80 है तो 80 बटा 2 कितना हो जाएगा 40 80 बटा 2 40 हो जाता है तो इस तरीके से हमको 40 दिगरी मिला हमारा उत्तर सी सही है दूसरे तरीके से देखिए तो दूसरे तरीके से ये हो सकता है कि भाईया ये अब चलो अगले पेज में देख लेते हैं ये वाला कोण हमको कितना दिया है ये वाला कोण हमको दिया है 50 ये वाला कोण हमको पता है कि ये 90 अंज बना रहा है तो तरीके कि तीनों अंता बुजाओं का अंता कोणों का योग क्या होता है 180 180 बराबर 50 धन 90 धन कोण MAB अब बताओ और ज्यादा आसान हो गया, तो यहां से जो है 50 और 90 कितना होता है, 140, और 120 में से 140 जाएगा, तो बचए आ कितना, 40 हो गया उत्तर दो अलग अलग तरीके दोनों आसान आप जो भी जानना चाहें उस तरीके से जो आपको आसान आसान लगे जाए आप उसी तरीके से तैयारी कीजिएगा तो हम लोगों ने चात्रा वास अधिक्कत के 2014 के पारे के सारे प्रस्ल देख लिए इसके बाद क्या करना है बताओ इसके बाद क्या करोगे इसके बाद में चैनल को Migrate करोगे और अगर सप्स्व्राइब करद्र गये हो तो पहले लाइक करो भी दोस्तों नोगों के साथ में शेयर कर दो भीया, बहुत महनत किया हूँ मैं तुम लोगे लिए, ठीक है, तो शेयर वेर हो गया, अब अगली चीज़ क्या है, कि अगर आपके पास में प्रश्ण पत्र है, तो मेल करना है, ठीक है, और अगर आपको प्रैक्टिस करना है, तो टेलिग्राम चैनल में जिसका नाम है फोटन, और मैं हूँ आपका टीचर, अभिनो तो शांशू पंडे, ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियों में, धन्यवाद,